नमस्कार मैं हुआ विशेक त्यागी आप देख रहे हैं स्पोर्स फैंट IPL 2022 को लेकर अब सरगर्मिया शुरू हो चुकी है लोगों का अंदर जो जुनून है IPL 2022 को लेकर वो अब सर चड़कर बोल रहा है हर कोई अब चाहता है कि IPL की शुरुवात हो जाए तारीखों का ऐलान हो चुका है वेन्यू का ऐलान हो चुका है बस अब शुरुवात की देरिये बता देते हैं लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह कि उसके बाद में अप्रैल में फर्स्ट विक में IPL होने की शुरुवात होने की बात भी कही जा रहे कि अप्रेल के पहले वीक में IPL शुरू हो सकता है लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल जो आपके जहन में भी होगा तमाम दर्शों के जहन में होगा और हमारे जहन में भी है कि अगर IPL 2022 में भी Omicron का कहर आया अगर IPL 2021 के तरह 2021 को shift कर दिया गया था क्योंकि बीच में कोरोना का कहरा गया था UA shift कर दिया गया था अगर वही हालात 2022 में भी हो गई तो क्या होगा BCCI क्या फैसला लेगा दादा क्या सोचेंगी क्या IPL रद कर दिया जाएगा क्या IPL को रोक दिया जाएगा या फिर कहीं shift कर दिया जाएगा यह सवाल आपके जहन में भी होगा तो इस सवाल का जवाब मैं आपके लिए लेकर आया हूँ दासल इस बात को सोचते हुए BCCI मिटिंग कर रही है क्योंकि यह सवाल है यह सवाल दादा के जहन में भी है BCCI के अंदर जहन में भी सवाल है कि अगर वो हालात दोबारा से आ गए तो क्या होगा और इसको लेकर मिटिंग लगातार BCCI कर रही है सबी जो दस्टीमे हैं उनके मालिकों से इस पर एक बैठक की गई इस बैठक में एक बात निकल कर सामने आई बाहर और ये फैसला लिया गया कि अगर 2022 में भी इसी तरह के हालात बनते हैं जो पहले हुए थे तो IPL को भारत में रोक दिया जाएगा और UAE में शिफ्ट कर दिया के लिए नहीं मिल रहे हैं हालात अभी इस थिन हैं हालात कंट्रोल में हैं लेकिन अगर अप्रैल तक हालात कुछ बिगरते हैं मामले ज्यादा आते हैं तो फिर और कोई खिलारी टीम का या फिर कोई सपोर्ट अरिस्टाब जो है वह वह पॉजिटिव पाया जाता है उसका हालात में उन कंडिशन में आईपियल को भारत की बजाए फिर यूए में सिफ्ट कर दिया जाएगा जिस तरह से 2021 में हुआ था तो यह आईपियल को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट थी 2022 को लेकर बड़ी अपडेट थी क्योंकि आपके जहन में भी सवाल जरूर होगा क यह अपडेट सबसे पहले आपके पास हमने पहुचा ही है चैनल को वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक करिए शेर करिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करने है